नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। शुरुआत करेंगे उत्तराखंड की खास खबरों की। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में एक ही दिन में एक सौ पैंसठ पक्षियों के शव मिले हैं, जिसमें वन विभाग के साथ ही पशुपालन विभाग की भी चिंता बढ़ गई है। पांच पक्षियों के सैंपल भारतीय पशु चिकित्सालय अनुसंधान संस्थान बरेली भेज दिए गए हैं। हालांकि चार दिन पूर्व भेजे गए सैंपलों की रिपोर्ट भी अभी तक नहीं आई है। देहरादून में एक सौ बासठ कौए, दो कबूतर और एक चील मृत पाए गए हैं। वन विभाग को दून के बांबे बाग में बड़ी संख्या में कौए की मौत की सूचना मिली थी। टीम मौके पर पहुंची और जांच की है। प्रभागीय वन अधिकारी राजीव धीमान ने बताया कि बाग में करीब एक सौ इक्कीस कौओं के शव मिले हैं, जिसके बाद हड़कंप मच गया। और वहीं नैनीताल में लालकुआं में कांग्रेस सेवा दल ने किसान बिल का विरोध करते हुए बिंदुखत्ता शहीद स्मारक पर बीजेपी के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है। उन्होंने इस बिल को किसान विरोधी बिल बताते हुए कांग्रेस सेवा दल के प्रदेश उपाध्यक्ष राजेंद्र दुर्गापाल की अगुवाई में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने किसान बिल वापस लेने की मांग की है। इस दौरान उन्होंने बिंदुखत्ता शहीद स्मारक से लेकर हल्दूचौड़ तक पैदल मार्च निकाला है। इस मौके पर वक्ताओं ने कहा है कि केंद्र सरकार के खिलाफ पूरे देश में किसान आक्रोशित हैं और कई राज्यों में किसान सड़क पर उतरे हैं।
इतना झूठ बोलते हैं भाजपा के लोग। इन्होंने कहा बहत्तर घंटे में हम गन्ने ये धान मूल्य का भुगतान कर देंगे। आज बहत्तर दिन होने जा रहे हैं। नवंबर से अब तक किसानों का धान जो विभिन्न क्रय केंद्रों पर बिका है उसका भुगतान नहीं हुआ। कितना झूठ बोल करके ये जनता को गुमराह करना चाहते हैं। आज किसान हर स्तर से दुखी है और किसान जो हमारा अन्नदाता है, जो कृषि प्रधान देश है, हमारा अन्नदाता है, अब ये परेशान है। ये कह रहे हैं इनके पास ट्रैक्टर है, इनके पास ट्रॉलियाँ हैं, इनके पास साधन है, तो क्या चाहते हैं किसान झाड़ू लगाए? इतने बेशर्म सरकार है, किसानों की हितों के लिए ये कोई काम नहीं करना चाहते, किसानों का उत्थान को देखना नहीं चाहती। ये ऐसी सरकार की हम निंदा करते हैं और ये मांग करते हैं कि तीनों कृषि कानून जो बनाए हैं उनको समाप्त करें और किसानों की जो जायज़ मांग है उनको मान करके और बातचीत के माध्यम से समाधान करें।
हम भी उन किसानों का समर्थन कर रहे हैं कि जो मंडी समाप्त नहीं होगी, एमएसपी जारी रहेगी। इसको आप कानून के कानून में क्यों नहीं ला रहे हैं? उसमें कानून में लिखित रूप में आप कर दीजिए, एक नया कानून बना दीजिए जिसमें किसानों की हितों की रक्षा सुनिश्चित हो। ऐसा कानून किसान मांग रहे हैं, इसीलिए हम भी इस कानून उनकी मांग का समर्थन कर रहे हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से कांग्रेस सेवा दल और कांग्रेस के सभी कार्यकर्ताओं का यही अपील है कि कृपया हठधर्मिता छोड़ करके किसानों की जायज़ मांग को मानते हुए, किसानों की गारंटी जो हितों की रक्षा है उसको सुनिश्चित करते हुए कानून में उन बिंदुओं को शामिल करते हुए करें। उसमें कई बिंदु ऐसे हैं, बहुत लंबी बात हो जाती है, जैसे पंद्रह साल पुराना ट्रैक्टर है, पराली जलाने वाला, ये सारे नए बिल में इन्होंने डाले हुए हैं। वो अभी बता नहीं रहे उस चीज़ को, लेकिन जब कानून लगेगा तब जनता को, किसानों को पता चलेगा। तो मैं सभी किसान भाइयों से भी निवेदन करता हूं कि नया कानून बने और जो किसानों की हितों की रक्षा उसमें सुनिश्चित हो उस कानून के अंदर में।
और वहीं LALKUNWA में अवैध रूप से लकड़ी चिरान करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई को अंजाम देने के लिए वन विभाग ने कमर कस ली है। लकड़ी के अवैध कटाई पर पर्यावरण संतुलन बिगाड़ने वाले अब वन विभाग की नजर से नहीं बच सकेंगे। इसी के चलते वन विभाग ने नगर के एक ही आरा मशीन में छापेमारी कर 20 अवैध गिल्टरों से लदी ट्रैक्टर ट्रॉली को पकड़ लिया है और उसे सीज कर दिया गया है। यहां तराई पूर्वी वन प्रभाग के प्रभागीय वन अधिकारी संदीप कुमार ने जानकारी देते हुए बताया, उन्होंने मुखबिर की सूचना मिली थी, जिसके बाद नगर की एक आरा मशीन में अवैध चिरान हो रहा था, जिस पर उन्होंने टीम गठित कर कार्रवाई के निर्देश दिए थे। दरअसल जिसमें डोली रेंज के वन क्षेत्र अधिकारी अनिल जोशी के नेतृत्व में वन कर्मियों ने उक्त संचालित आरा मशीन में छापेमारी की, जिसमें विभाग की टीम ने 16 गिल्टे शीशम और 4 गिल्टे सागौन की लदी ट्रैक्टर ट्रॉली को पकड़ लिया है और अपने कब्जे में ले लिया है। फिलहाल आगे की जांच पड़ताल जारी है।
कि मैंने बोला कि अभी अगर इंक्वायरी में जो है कोई भी अगर इंसान का जो है वो आ, मतलब जो है संलिप्तता पाई जाती है तो उसके खिलाफ जो है क्या कार्रवाई की जाएगी।
और वहीं LALKUNWA विधानसभा के अंतर्गत बिंदु खत्ता राजीव नगर के कार रोड स्थित सरस्वती शिशु मंदिर में बीजेपी शक्ति केंद्र की कार्यशाला आयोजित की गई है, जिसमें पहुंचे मुख्य वक्ता के रूप में जिलाध्यक्ष प्रदीप बिष्ट ने कार्यकर्ताओं से बूथ स्तर पर आयोजित होने वाले संगठन के सालाना कार्यक्रमों की उपयोगिता रखी है। उन्होंने आयोजित करने के लिए प्रभारियों को नियुक्ति भी की है। उन्होंने बीजेपी सरकार देश के लिए और राज्य के लिए क्यों आवश्यक है, इस पर भी प्रकाश डाला है और केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा जनहित में किए जा रहे कार्य, लागू की जा रही योजनाओं को आम जनता तक पहुंचाने का आह्वान भी किया है। साथ ही उन्होंने आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर जुट जाने का आह्वान किया है। कार्यशाला की अध्यक्षता शक्ति केंद्र संयोजक गिरीश जोशी ने की।
पार्टी के पूरे जिले में एक सौ छियानबे शक्ति केंद्र हैं और सभी शक्ति केंद्रों में सम्मेलन चल रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी का संगठन लगातार क्रियाशील संगठन रहता है। प्रदेश नेतृत्व पर हम सब लोग प्रत्येक शक्ति केंद्रों के सम्मेलन कर रहे हैं। आप देख रहे होंगे हमारे शक्ति केंद्र पर भी अभी हमने केवल कार्यकर्ता बुलाए हैं, पदाधिकारी बुलाए हैं, इतने पदाधिकारी यहाँ पर पहुँचे हैं। हम शक्ति केंद्र पर बूथ पर भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करने का कार्य कर रहे हैं। शक्ति केंद्र में हमारे छः जो कार्यक्रम होते हैं वो और मन की बात मने उस सब के प्रमुख बना रहे हैं। शक्ति केंद्र पर एक प्रमुख बना रहे हैं और जब ये योजना रोजना बन जाएगी तो मैं कह सकता हूँ कोई अन्य दल इसके आसपास भी नहीं पहुँच सकता, कोई चाहकर भी इतना बड़ा नेटवर्क काम नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता का मन है, जो विश्वास है, जो परंपरा है, वो बूथ पर रहकर कार्यकर्ता कार्यक्रम करने की है। इसलिए हम अभेद्य बूथ बनाते हुए, इस शक्ति केंद्रों को संयोजकों का बनाते हुए, उनको लाते हुए, अलग-अलग प्रकार के कार्यक्रमों के प्रमुख बनाते हुए कार्य कर रहे हैं। आज बिंदु खत्ता में भी यही कार्यक्रम हमारा है, इसके बाद एक दूसरे शक्ति केंद्र में है। आ, मैं कह सकता हूँ आने वाले समय पर भारतीय जनता पार्टी सत्तावन नहीं साठ से ज़्यादा सीटें लेकर आने वाली है।
भारतीय मजदूर संघ प्रदेश कार्यकारिणी की पहली बैठक मानव दूरी के साथ सोयाबीन गेस्ट हाउस में आयोजित की गई है। बैठक में कहा गया है कि कोरोना के कारण देश का मजदूर परेशान है। मजदूरों को अपेक्षित लाभ दिलाने की जल्द से जल्द रणनीति तैयार की जाएगी। इस मौके पर वक्ताओं ने कहा है कि सरकार की कुछ नीतियां देश के मजदूरों और कारखानों में कार्यरत श्रमिकों की हितों की रक्षा करने के बजाय उनके शोषण को बढ़ावा दे रही है। इसी मुद्दे को लेकर जल्द ही संघ द्वारा नीति आयोग की श्रमिक विरोधी नीतियों का विरोध जताया जाएगा। उन्होंने कहा है कि सरकार की अस्पष्ट और भ्रामक मजदूरी नीति के कारण श्रमिक वर्ग खुद को ठगा महसूस कर रहा है। उन्होंने प्रधानमंत्री से मजदूरों, श्रमिकों, किसानों आदि का भला करने की नीति आयोग के प्रभाव से हटाकर निष्पक्षता के साथ मजदूरों को शोषण मुक्त कराने की अपील भी की है।
मैग्नेसाइट में पाँच महीने से वेतन नहीं मिला है, उस पर चर्चा हुई है, उनके भी आंदोलन की रणनीति बनी हुई है। आंगनबाड़ी जिनकी सेवाएं सरकार लगातार ले रही है, उनका भी वेतन छः महीने से पेंडिंग है। तो आज सरकारों की ये स्थितियां हुई हैं और आशा है, आशा फैसिलेटर है, उनको एन एच है, एन एच एम है, हेल्थ नेशनल वर्कर स्कीम के अंतर्गत जो वर्कर कार्य कर रहे हैं, उनका भी खुलेआम शोषण किया जा रहा है। उनको बाही कॉन्ट्रैक्ट में रखकर जो समितियां पहले पचास हज़ार पर वेतन देती थी, वो आज तेरह हज़ार पाँच सौ पर कार्य कर रहे हैं। ऐसे जो अन्याय श्रमिकों के साथ हो रहे हैं, उसके विरोध को हम कैसे करेंगे, उसका समाधान कैसे करेंगे, उस पर चिंतन मंथन हो रहा है और अपना विधि प्रकोष्ठ भी हम बनाएं, कार्य करेंगे।
कोरोना कालखंड में जो वर्चुअल ऐसी मीटिंग चलती रही, कोरोना में काल में केवल भारतीय मजदूर संघ ने कोरोना वॉरियर्स के रूप में जो सेवा के काम किए हैं और श्रमिकों के बीच में जो हमारे ऐसे श्रमिक बाहर से आए उनके सहायता के लिए जो जो काम किए हैं उसका लेखा जोखा कहाँ कैसा है। फिर भारतीय मजदूर संघ ने पूरे देश के अंदर एक हेल्प डेस्क का कार्यक्रम किया था कि श्रमिकों के सहायता के लिए हम उपलब्ध रहें ट्वेंटी फोर आवर्स। तो उस हेल्प डेस्क के बारे में श्रमिकों की सहायता कैसे हमने किया है, इन सब बिंदुओं पर चर्चा, चिंतन मंथन और अवलोकन हुआ है। और आगे जो केंद्र सरकार की अथवा राज्य सरकार की जो श्रम विरोधी ऐसे तमाम नीतियां बन रही हैं जो श्रमिकों के हित में नहीं हैं, उसका पुरजोर कोशिश कोरोना काल में भी भारतीय मजदूर संघ ने फिजिकल जगह जगह जिला केंद्रों पर डीएम के माध्यम से मुख्यमंत्री को, प्रधानमंत्री को ज्ञापन दिया है। उसका भी उसकी समीक्षा और आगे की योजना पर हम विचार कर रहे हैं।
LALKUAं के बिंदुखत्ता क्षेत्र में उपद्रव एवं पुलिस से मारपीट के मामले में कोतवाली पुलिस ने कांग्रेस विधानसभा अध्यक्ष सहित दो कांग्रेसी नेताओं को गिरफ्तार किया है। इसकी जानकारी लगते ही नाराज कांग्रेसियों ने कोतवाली का घेराव कर लिया है और जमकर अपना विरोध भी जता दिया है। यहां कांग्रेसी विधानसभा अध्यक्ष सहित दो कांग्रेसी नेताओं की गिरफ्तारी को लेकर कांग्रेस के पूर्व कैबिनेट मंत्री हरीश चंद्र दुर्गापाल के नेतृत्व में सैकड़ों कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने कोतवाली का घेराव किया और गिरफ्तार कांग्रेस नेताओं से मिलने की मांग की है। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। ज्यादा खबरों के लिए आप हमारे साथ लगातार बने रहे। नमस्कार।